क्लास ट्वेल्थ का NCERT solution जिसमें Aldehyde Ketones एंड कार्बोक्सिलिक्स का इंटेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर जो है वो हम लोग टेकअप करने वाले हैं। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Arrange the following compounds in increasing order of their reactivity in nucleophilic addition reaction. सबसे पहले ना बेटा जी मैं इसका मतलब जो है वो आपको समझाता हूं। देखो न्यूक्लियोफाइल से मतलब क्या होता है, न्यूक्लियस लविंग। न्यूक्लियस लविंग वही होगा जिसके ऊपर जो है वो हम लोगों के पास क्या रहने वाला है, नेगेटिव चार्ज जो है वो रहने वाला है। न्यूक्लियोफाइल न्यूक्लियस की तरफ अट्रैक्ट होने वाला है, न्यूक्लियस पे पॉजिटिव चार्ज होता है, न्यूक्लियस की तरफ कौन अट्रैक्ट होगा, जो नेगेटिव चार्ज है। तो नेगेटिव चार्ज का एडिशन जो है वो हम लोग कर रहे हैं किसी भी C double bond O group के अराउंड। तो ना फंडा क्या है, ये हमारे पास हो गया C double bond O group और ये हम लोगों के पास हो गया न्यूक्लियोफाइल। अब न्यूक्लियोफाइल कैसे अटैक करता है, न्यूक्लियोफाइल इस तरह से अटैक करेगा, ये बॉन्ड को ब्रेक करेगा और हम लोगों के पास यहां पे न्यूक्लियोफाइल जुड़ जाएगा और ये जो है वो ओ नेगेटिव में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इस तरह से जो है वो हमारे पास न्यूक्लियोफाइल का एडिशन हो रहा है। अब क्वेश्चन ये आता है कि ये इजीली अटैक कब कर पाएगा, जब यहां पे छोटे छोटे ग्रुप्स जो है वो जुड़े होंगे, क्योंकि यहां पे अगर बड़े ग्रुप्स होंगे तो इसका अटैक करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। दूसरा, जितना ज्यादा यहां पे इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप अटैच होगा, क्योंकि देखो जितनी ज्यादा इसके ऊपर पॉजिटिविटी होगी, इस पर्टिकुलर कार्बन के ऊपर जितनी ज्यादा पॉजिटिविटी होगी उतना इजीली अटैक करेगा। तो दो फैक्टर्स हैं, या तो इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप इस सी डबल बॉन्ड ओ के साथ अटैच हो, जो क्या करेगा उसकी रिएक्टिविटी को towards nucleophilic addition reaction increase करेगा, क्योंकि पॉजिटिव चार्ज है तो नेगेटिव चार्ज को इजीली जो है वो हम लोगों के पास अट्रैक्ट कर पाएगा। दूसरा, अगर बहुत बड़े बड़े ग्रुप्स लगे ना तो न्यूक्लियोफाइल इतना इजीली उसके ऊपर जाके नहीं अटैक कर पाएगा, जिसकी वजह से यहां पे अटैचमेंट जो है वो थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएगा। तो मैं आपको जो है वो इन्हीं दोनों फैक्टर्स को आपको ध्यान में रखते हुए जो है वो इस क्वेश्चन को आंसर करना है। सबसे पहले जो है वो एक एक करके हम लोग ये सारे पार्ट्स देख लेते हैं। इथेनल है, इथेनल कैसे बनेगा, ये C double bond O group है, यहां पे हाइड्रोजन है और एक साइड पे इसके सी एच थ्री ग्रुप जो है वो अटैच है। एक बार सारे बना लेते हैं। प्रोपेनल है, प्रोपेनल हम लोगों के पास कैसे बनेगा, सी एच थ्री हो गया, सी एच टू हो गया, ये सी डबल बॉन्ड ओ है और इसके साथ यहाँ पे हाइड्रोजन अटैच है। उसके बाद क्या है हम लोगों के पास, प्रोपेनोन है। प्रोपेनोन हम लोगों के पास जो है वो कैसे बनेगा, C double bond O group है, यहां पे सी एच थ्री है और यहां पे भी सी एच थ्री है, और लास्ट में हम लोगों के पास क्या है, ब्यूटेनोन है। ब्यूटेनोन हम लोगों के पास जो है वो कैसे बनने वाला, C H three C H two C double bond O, और यहाँ पे जो है वो सी एच थ्री। अब सबसे कम स्टेरिक हिंड्रेंस जो है ना वो इस पर्टिकुलर कार्बन के केस में है, तो इसका मतलब इसके ऊपर अटैक जो है वो सबसे ज्यादा इजीली हो पाएगा, क्योंकि यहाँ पे एक सी एच थ्री ग्रुप इधर है और एक हाइड्रोजन ग्रुप जो है वो इधर है, तो ये नंबर वन है जिसके ऊपर न्यूक्लियोफिलिक एडिशन जो है वो इजीली हो पाएगी। अब अपने को इंक्रीजिंग देना है तो यहाँ पे लास्ट में आ जाएगा, हम इसको दे रहे हैं कि ये विनर होगा, सबसे इजीली अटैक कर पाएगा। अब ये देखो ये वाला थोड़ा सा बड़ा ग्रुप है, ये थोड़ा सा बड़ा ग्रुप है तो ये हम लोग, लेकिन यहाँ पे छोटा ग्रुप है इसलिए इसका जो है वो हम लोग सेकंड नंबर देंगे। उसके बाद ये पर्टिकुलर जो है वो हम लोगों के पास दो ग्रुप्स हैं, लेकिन यहाँ पे दोनों ग्रुप्स बड़े हैं, तो ये थर्ड नंबर पे आएगा और ये हम लोगों के पास जो है वो फोर्थ नंबर पे आएगा। अगर हम लोग इंक्रीजिंग उसकी बात करें, करेक्टर की बात करें न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन की, तो this will be the one, this will be two, this will be three and this will be four. तो इस तरीके से जो है वो आपको इस पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट को जो है वो सोचना है। अब हम लोग जो है वो नेक्स्ट इसी के अंदर जो है वो आगे बढ़ रहे हैं, तो नेक्स्ट पार्ट हम लोगों के पास बेंजल्डिहाइड है। बेंजल्डिहाइड हम लोग यहाँ पे जो है वो बना लेते हैं, तो ये हो गया मेरे पास सी डबल बॉन्ड ओ और ये हाइड्रोजन हो गया, तो दिस इज आवर बेंजल्डिहाइड। एक साइड पे हाइड्रोजन अटैच है और एक साइड पे बेंजीन अटैच है। दूसरा टोलेल्डिहाइड जो है वो पी पे, पी पे टॉलिन जो है वो बना हुआ है और ये बन गया हमारे पास टॉलुइन, और पी पे जो है वो हमारे पास एल्डिहाइडिक ग्रुप जो है वो जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो ये हम लोगों के पास जो है वो हो गया दूसरे वाला पी नाइट्रो बेंजल्डिहाइड। अब यहाँ पे देखो बेटा जी, पी पे जो है वो नाइट्रो ग्रुप अटैच है, तो एक साइड पे नाइट्रो ग्रुप अटैच हो गया और एक साइड पे हम लोगों के पास एल्डिहाइडिक ग्रुप जो है वो अटैच हो गया, और एसिटोफिनोन, ये हम लोगों के पास एसिटोफिनोन जो है वो हो जाएगा। अब क्वेश्चन ये आता है कि किसके ऊपर अटैक सबसे इजीली जो है वो हो पाएगा न्यूक्लियोफिलिक एडिशन का। अब यहाँ पे आपको किस कॉन्सेप्ट से जो है वो चीजों को अंडरस्टैंड करना है। देखो ये एक साइड पे बेंजीन है, एक साइड पे हाइड्रोजन है, जबकि यहाँ पे एक साइड पे बेंजीन है, एक साइड पे टॉलिन है, ये बड़ा ग्रुप है, तो इसका मतलब इस पे अटैक जो है वो इजीली होगा। दूसरा अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे NO2 ग्रुप जो है वो अटैच है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, जिससे न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन जो है वो हमारे पास एक बेटर जो है वो तरीके से हो सकती है, क्योंकि इस कार्बन के ऊपर जो है वो पॉजिटिविटी कंपैरेटिवली बढ़ेगी। और यहाँ पे जो है वो हम लोगों के पास इसका भी स्टेरिक हिंड्रेंस आ रहा है और इसका भी हम लोगों के पास जो है वो स्टेरिक हिंड्रेंस आ रहा है, ठीक है। अब इसके अंदर विनर ये होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे स्टेरिक हिंड्रेंस कोई सिग्निफिकेंट डिफरेंस नहीं क्रिएट कर रही है बेंजीन NO2 और इसके साथ अगर कंपेयर किया जाए, लेकिन ये इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप होने की वजह से यहाँ पे पॉजिटिविटी ज्यादा है, तो ये हम लोगों के पास जो है वो विनर होगा, मतलब यहाँ पे न्यूक्लियोफिलिक एडिशन सबसे ज्यादा होने वाली है। उसके बाद इसी का सेकंड कंप्लीमेंट्री पार्ट हम लोगों के पास जो है वो ये होने वाला है। उसके बाद ये इलेक्ट्रॉन को देने वाला ग्रुप है, लेकिन हाँ इसीलिए इसको जो है वो हम लोग थर्ड नंबर पे रखने वाले हैं। और यहाँ पे तो एक साइड पे बेंजीन और साथ ही एक साइड पे जो है वो कीटोनिक ग्रुप हो गया। कीटोन में ऑब्वियसली स्टेरिक हिंड्रेंस हम लोगों के पास ज्यादा होती है, तो ये फोर्थ पार्ट जो है वो हम लोगों के पास हो जाएगा, मतलब जिसमें सबसे कम होगा। हाँ, अगर अपने को इंक्रीजिंग फैक्टर की फॉर्म में जो है वो लिखना हो तो ये नंबर वन होगा, ये नंबर टू होगा, ये नंबर थ्री होगा और ये सबसे ज्यादा नंबर फोर वाले पॉइंट पे जो है वो होगा। मैं एज्यूम कर रहा हूं बेटा जी ये पर्टिकुलर क्वेश्चन जो है वो आपको क्लियर है।